तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, दो तरह के स्टॉक को सेलेक्ट करते हैं। पहला जिसे हमें सपोर्ट से एक रिवर्सल मिल रहा है और दूसरा जहां पर हमें एक breakout होते हुए दिख रहा है कि जो मार्केट है वो रिवर्स कर रहा है और स्टॉक में भी हमें एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो ऐसे केसेस में क्या होगा, प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पे हमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी अच्छा breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास ORCHPHARMA का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। रिसेंटली हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 1350 के आसपास और इसने लास्ट डे हाई लगाया है 1585 का, तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा रेक्टेंगल, और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और इस रेंज को आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं एंड इसका हमें एक breakout होते हुए दिखा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. अब हम लोग यहाँ पर एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करने जा रहे हैं जैसा कि हमने लास्ट टाइम ड्रॉ किया था, और ये रहा हॉरिजॉन्टल लाइन। चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं ये जो 1455 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें मई 21 में देखने को मिला था एंड ऑलमोस्ट 3 इयर्स के बाद हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान रखना जब भी आप प्राइस और वॉल्यूम को कंबाइन कर रहे हैं, तो अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1600 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है 1365 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 1670 का, सेकंड टारगेट है 1750 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है CAPACITE का।
और ये रहा इसका चार्ट। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 185 के आसपास। Right now it is trading at 350। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और अगेन एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिससे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो 335 का जो लेवल था ये लास्ट टाइम हमें मई 2018 में देखने को मिला था एंड आफ्टर सिक्स ईयर्स हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो पहला रीजन है वो है मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक और पैटर्न बना रखा था और इसे हम लोग कहते हैं राउंड बॉटम पैटर्न एंड हमें इसका भी एक breakout होते हुए दिखा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है राउंड बॉटम पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 350 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है three twenty rupees closing basis पर। हमारा फर्स्ट टारगेट है 372 का, सेकेंड टारगेट है हमारे पास 398 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 425 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है KDDL का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे और एक सिंपल सा चैनल पैटर्न, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से चैनल में ट्रेड कर रहा था एंड लास्ट डे हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है चैनल पैटर्न का breakout. अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन अप्रैल 2016 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 3500 के आसपास, जिसका हमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन से स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 3625 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है three four four zero rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान रखना कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास KDDL के 100 शेयर्स हैं। स्टॉक जो है वो 10% का मूव देता है। तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं 5 क्वांटिटी बुक करूँ या 10 क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है SHARDAMOTR का, और ये रहा इसका चार्ट। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले डिस्कस किया था अराउंड हमने 1800 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 2952 इसका हाई है, that means कि मैंने इसके 2960 या 2975 का होगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नेक्स्ट हमें कोई भी एंट्री नहीं मिली। तो आपको यहाँ पर समझना होगा कि दिक्कत यहाँ पर किन लोगों को हो रही है। देखिए प्रॉब्लम यहाँ पर उन लोगों के लिए होती है जो लोग किसी भी लेवल को नहीं मानते, मतलब स्टॉक आ गया और बाय करने के लिए तैयार हो गए। तो पहले आपको ये समझना होगा कि कौन से लेवल पर आपको बाय करना है। अगर आप गलत लेवल पर बाय करेंगे तो आपके रिजल्ट्स हमेशा ख़राब ही होंगे। अगर आप सही लेवल का अगर वेट करेंगे, सही लेवल पर अगर बाय करेंगे तो जो आपकी विनिंग प्रोबेबिलिटी होगी वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। याद रखिएगा जो स्टॉक मार्केट है वो गारंटी पे नहीं बल्कि प्रोबेबिलिटी पर चलता है। अब बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सिलेक्ट किया है। एक सिंपल सा डिमांड जोन, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आता है, ऑलमोस्ट यहाँ पर 2-3 दिन कंसोलिडेट करता है, एक breakout एंड अप साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लास्ट डे में सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वह है सपोर्ट से रिवर्सल। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे जब प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा था तो सेम लेवल के पास, I mean to से सेम डिमांड जोन के नीचे नहीं जा रहा था। That means कि यहाँ पर एक अच्छी खासी हमें बाइंग देखने को मिल रही थी एंड लास्ट इस बाइंग को कंफर्मेशन हमें मिल गया है। Because whenever it is at support ना, then आप यहाँ पर डिसाइड नहीं कर सकते कि कौन से डायरेक्शन में मार्केट जाएगा। लेकिन अभी अगर आप ओवरऑल अगर मार्केट को देखेंगे तो मार्केट जो है वो एक रिवर्सल दे रहा है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, दो तरह के स्टॉक को सेलेक्ट करते हैं। पहला जिसे हमें सपोर्ट से एक रिवर्सल मिल रहा है और दूसरा जहां पर हमें एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो ऐसे केसेस में क्या होगा कि आप मार्केट के डायरेक्शन में रहेंगे। याद रखिएगा कि अगर आप ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग कर रहे हैं और आप सिर्फ और सिर्फ बाई करते हैं तो आपको ऐसे मौके ही ढूंढने चाहिए। मार्केट जो है अभी वो रिवर्सल दे रहा है और जो स्टॉक है वो भी अपने सपोर्ट से एक रिवर्सल दे रहा है, तो दोनों कंडीशन मैच कर रही है। तब हमें इस तरह के स्टॉक को फाइंड आउट करेंगे, तभी हमारे पैसे बनेंगे। हमेशा मार्केट के डायरेक्शन में ही ट्रेड करें। अब बात करते हैं लेवल्स की। रीजन था सपोर्ट से रिवर्सल। तो अगर ये स्टॉक 2500 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है double two double five rupees closing basis पर। हमारा फर्स्ट टारगेट है 2950 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए देखते हैं आज का लास्ट स्टॉक और ये है NBCC का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन एक सिंपल सा डिमांड जोन, और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आता है, इस जोन के पास आता है, डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है, एक kind of inverted hammer and down side में काफ़ी अच्छा move, breakout and up side में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइसेस को रिटेस्ट करता है, अप साइड में काफ़ी अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को रिटेस्ट करता है, अप साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव, मार्केट नीचे आता है, स्टॉक भी नीचे आता है, इस जोन के पास एक सपोर्ट लेता है एंड जैसे ही मार्केट रिवर्स कर रहा है ये स्टॉक भी एक रिवर्सल दिखा रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है सपोर्ट से रिवर्सल। आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस रिवर्सल को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जो मार्केट है वो रिवर्स कर रहा है और स्टॉक में भी हमें एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो ऐसे केसेस में क्या होगा, प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। Again it is probability not guarantee. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 190 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है one sixty five rupees closing basis पर। हमारा फर्स्ट टारगेट है 198 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.